यदि परमिश्वर आज रातरी आपको चंगा करता है इसके पहले कि आपकी मुर्ति हो आप फिर बीमार हो सकते हैं अब से एक वर्ष में या दो वर्षों में अब से आगे संभव है अब से एक सप्ता में या अब से एक दिन में नहीं जानता परंतु एक बात निश्चित है कि आप किसी एक दिन इस संसार को छोड़ने जा रहे हैं क्योंकि ये केवल चिपका हुआ है परंतु वो प्राण जब भी पवित्रा आत्मा के संपर्क में आता है और नया जनम प्राप करता है तो आपके पास अनजीवन है कोई मतलब नहीं कि यहां क्या घटित हुआ येशु ने कहा आप कभी भी नस्द नहीं होते हैं वो जो मेरे शब्द सुनता है मुझ पर विश्वास करता है कि जिसने मुझे भेजा है ये वर्तमान काल है अनन्द जीवन वो दोशी नहीं ठेरेगा परंतु भूत काल मिर्तु से पार होकर जीवन में परवेश कर गया ये हमें मेतोडिस्ट बनाएगा और चिलाना आरम करता है क्या नहीं करता ये ठीक बात है ये सोचता है कि परमिश्वन ने ये किया है अब ये मेरे शब्द नहीं है ये उसके है संतिय हुना पांच चौविस संतिय हुना छे ये शो ने कहा वो जो मेरा माज खाता है और मेरा लहु पीता है उसके पास अनन्स जीवन है और मैं उसे अंतिम दिन जिला उठाऊंगा ये ठीक बात है वो जो मेरा माज खाता और मेरा लहु पीता है वो वर्तमान काल अनन्स जीवन अब ये अनन्स ये एक बेदारी से दूसरे बेदारी परन्तु अनन्स तामे से निकलता है अनन्स जीवन है